Hello students, स्वागता आप सभी का आपके अपने चनल में Actually, यह light में पता नहीं क्या, इससे में problem है Camera के वज़ा से, यह light के वज़ा से कुछ fumbling सा आ रहा है But क्या करें, काफी time से मैं प्रयास कर रहा हूँ तो टाइम जादे खराब हो रहा है And I hope you will understand, आप समझोगे और manage कर सकोगे इतना जादे कोई खराब भी नहीं है lighting तो ठीक ठाक है, देख रहा है, आपको चीजे समझ पाओगे आप तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं आपका बीए थर्डियर की sociology का paper number 3 का chapter number 1 इसमें जो आपका paper number 3 है ना बीए थर्डियर की, यह है आपका समाजिक आंदोलनों का समाज साथ कि कैसे कैसे आंदोलन हुए, वो आंदोलन क्यों हुए, आंदोलन के बीशे region क्या होता है मतलब पूरी तरह से समाज में जितने भी types के आंदोलन हुए हर आंदोलन के बारे में आपसे डिसकस किया गया है कि भारतियर समाज में या फिर मतलब समाज में क्या-क्या आंदोलन हुए है भी तक तो आज का जो मारा chapter है, पहला chapter यह बेसिकली एक तरीके से जो पूरा paper होता है पहला chapter आप कोई भी subject का उठा करके देख लोगे sociology के paper आप उठा रहे हो ना समाज सास्तर का तो उसमें पहले ही question पूछ लेगा sociology क्या है sociology के वेविनी छेतर मतलब पूरा जो paper है पहले chapter में cover हो जाता है मतलब कि एक overview आपको मिल जाता है कि क्या topic आपको पढ़ना है पूरे paper में तो paper का नाम भी सामाजिक आंदोलनों के प्रकार के बारे में बात क्या गया है जो पहला chapter आपका वो है सामाजिक आंदोलन इसके प्रकार और इसकी विसेस्ता है क्या है इस पर हमें बात करनी है तो अगर हम बात करें सामाजिक आंदोलनों के बारे में हमें वो चीज अच्छे नहीं लग रही है, हमको change करना है, मतलब वो चीज हमारे लिए beneficial नहीं है, फिर हम उसको change करते हैं, जैसे कि अगर कहा जाए कि जब समाज में कोई प्रचलित मानक और मुल्यों से आसंतोस पैदा हो जाता है, यानि कि समाज में कोई प्रचलित कोई मूल है, कोई आदर्स है, कोई सिस्टम है जो चल रहा है, और उसको लेकर कि लोगों कंदर एक अक्रोस पैदा हो जाए, एक आसंतोस पैदा हो जाए कि नहीं यार, यह चीज ठीक नहीं हमारे लिए, तब लोग क्या करते हैं, संगठित हो करके इस वेवस्ता के खिलाफ आंदोलन खड़ा करते हैं, कि नहीं यह चीज हमें नहीं चाहिए, हम इसको चेंज करना है, ऐसी वेवस्ता हमें नहीं चाहिए, तो यह नई दिशा की और क्या घरता है, समाज को ले जाना होता है, एक तरीके से एक नई दिशा के तरफ की यह वेवस्ता ऐसी होनी चाहिए, हम जिस व में कोई जो भी अंदोलन होता है न फूग क्या होता है कि समाज में चल रहा होता सिर्टम उस सिर्टम के खिलाफ ही होता है कि जो भी चीजे हो रही है हम उस 국민 संतुम नहीं है तभी तो सामाजिक अंदोलन एक सामुहिक सामाजिक प्रयास है जिसका उद्देश होता है एक नई जीवन पद्धत को अस्थापित करना कि जो इस समय प्रजेंट में जीवन पद्धत है वो हमें बहतर नहीं लग रही है हमको क्या गरना है एक नई जीवन पद्धत को इस्टेबलिस कर दूसरा इस पर अपना विचार रखते हुए म.S. राओ कहते हैं कि सामाजिक अंदोलन एक सामूहिक प्रक्रिया है जिसका उदेश होता है विचारों, ब्योहारों और सामाजिक सम्बंधों में परिवर्टन लाना निकर हम विचारों में कोई movement किया जाता है तो वो कहलाता है आपका सामाजिक आंदोलन तो इस तरीके से सामाजिक आंदोलन को define किया गया है अब सामाजिक आंदोलन के कई सारे types हैं अलग-अलग types के सामाजिक अंदोलन हो सकता है, बतब समाज है, समाज में अंदोलन आपने कई टाइपस के आंदोलन देखे होंगे, कभी किसी चीज़ को लेकर के आंदोलन होता है, कभी किसी चीज़ को लेकर के आंदोलन होता है, आपने देश का आजाद होते वे भी आंदोलन देखा हुआ था, देश आजादी के समय भी अलग-अलग टाइपस के अलग-अलग लोगों ने किया हुआ था तो आंदूलन के भी अपने अलग-अलग टाइपस के प्रकार होते हैं आप हिश्टरी उठा करें के देखो कि तमाम सारे अंदूलनों का आपको इतिहास देखने को मिलेगा तो इसमें लिए क्या जाए कि हाँ इस चीज में इतना ठीक कर देना चहिए तो हमारे समाज ठीक हो जाएगा शैनि कि जब जो कोई आंदूलन क्या किया जाए किसी चली आ रही प्रता को किसी चली आ रही व्यवस्था में सुधार करने की बात किया जाए कि इसमें कि थोड़ा सा ठीक कर दो भाई यह चीज गलती है इसको थोड़ा सा सुधार लो तो जब कोई आंदोलन क्या जाए सुधार को दिश्टिकोड को रखते वे जब उसमें आंदोलन किया जाए तो ऐसा आंदोलन कहलाता है आपका क्या सुधारवादी आ करता है और जब व्यवस्था से कोई problem होती है और उस ववस्था के खिलाफ पूरी तरह से और न न नहीं है इसके बाद अगला आता है आपका तीसरा है टाइब चू आंदोलन का वो है अपका खंडनात्मक आंदोलन यह एक ऐसा टाइप आपको जिसमें क्या होता है पूरी चीज को चेंज करने की जरूत होती इसमें कुछ पाट या कुछ वर्ग मिशेष में कुछ जेंज करने की जरूरत होती है कुछ ही वर्ग विशेष का जो एक मुंबंड होता है। अपने आप में नाम से पता चल रहा है कि खंड का बंदोलन खंड बाए खंड बंद जो चीजे बति ये बति होई है। उन खंडों का आंदोलनी क्या कलाएगा आपका खंडात्मक आंदोलन। अगला है आपका संपूर्थावादी आंदोलन। संपूर्थावादी आंदोलन यानि कि जब हमें किसी प्यवस्था को पूरी तरह से चेंज ही करना हो। जयने कि उसका पूरा रुहान ही यह मैं पूरी अलग लग रहा हुआ और जमपल जैसे की आप देखें कि पहले राजतंतर था, राजतंतर से पूरी तरह से चेंज करके यह मैं लोकतंतर प्रलेकर के आना है, अब हमारे देश का संभीधान बनाया गया तो जब क्या हो कि पूरी ब्यवस्था को आमोल चुल परिवर्तन करना हो तो वो कहलाता है आपका संपूर्था वादी आंदोलन यानि कि ऐसे आंदोलन जो पूरी ब्यवस्था को ही change कर दे पूरी ब्यवस्था का पूरे system की जो एक पुरा routine था तो वो सारा चीजें ही चेंज कर दें, तो वो कहला है का आपका संपूर्तावादी आंदोलन, तो इस तरीके से हमने देखा, चार आंदोलन है, सुधारवादी आंदोलन, क्रांतिकारी आंदोलन, खंडात्मक आंदोलन, और संपूर्तावादी आंदोलन, तो ये चार टाइप बेसिकली देखा जाते हैं, S.N. राओं ने अपने अलग टाइपस भी थोड़ा सा दिया हुआ, मतलब बिसिकली इन ही चीजे के बारे में बात किया हुआ है, उन्होंने जो है सुधारवादी अंदोरन कहा हुआ है, खंडात्मक अंदोरन को उन्होंने विरोधवादी अंदो सामाजिक अंदोरन का जो लच होता है, वो टाइम बाई टाइम परिवर्दित होता रहता है, सामाजिक अंदोरन में क्या होता है, किसी समाज में चल रही प्रथा के खिलाफ कोई बुराई चल रही है, उसको बदलने के लिए अंदोरन किया जाता है, जिससे बाल विवार हो रहा हो, परता पर्था रहा हो, सती पर्था रहा हो, इन सभी को change करने के लिए इस तरी सिच्छा को बढ़ावा देने के लिए, इस तरीयों के सिच्छा की दसा में बढ़ावा करने के लिए, उनको बहतर करने के लिए आंदोलन किया गया हो, तो यानि कि ऐसे आंदोलन मतलब जो भी चीज़े हैं समाजी का अंदोलन वो है, जिसकी मतलब किसी चीज़ को change करने का बहतर करने के लिए अंदोलन किया जाता है, इसका क्या होता है, कि इसका जब नेत्रित बदल जाता है, तो इसका रुख भी बदल सकता है, दिर कालीन भी हो सकता है, अल्ग कालीन भी हो सकता है, इंदर कुछ टायम के लिए भी हो सकता है, जघे लंबे टायम तक भी एफ मूवमेंट चल सकते हैं, तो इस तरीके सा समाजी का अंदोलन की विशेष्ता आए है, तो आज इस वीडियो में हमने देखा कि समाजी का अंदोलन आखिर है क्या समाजी का अंदोलन को लेकर के विद्वानों ने क्या कहा है समाजी का अंदोलन के प्रकार क्या है समाजी का अंदोलन की विशेशतना है क्या है तो यह था बिशिक लिए पारा पैला चेप्टर दोस्त जिसमें अमने यह चीजे कबर किया आई हो भी वीडियो तो में पसंद आया होगा वीडियो में अभी भी फंबलिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है क्योंकि मैं खड़ा हूं कैमरे के सामने मिंटें डेट बट जो भी है आई होब वीडियो तो में पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक चरूड करो अपने दोस्तों में भी सेर करो जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके ओके मेरे दोस्त मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैबारत